फिल्मी दुनिया के बहुत सारे सितारे अब पहुंचे हैं कुरूक्षेत्र। सच है ये, ये नहीं, एक पोस्टर लगा हुआ है मैक यानी कि multi art culture centre Kurukshetra में। मैं भी हैरान हूँ, ऐसा कुछ हो रहा है। लिखा हुआ है fifth Haryana international film festival और बहुत सारे ऐसे हीरो, हीरोइन और खलनायक, बहुत सारे ऐसे लोगों की तस्वीरें हैं। क्या हो रहा है अंदर, कुछ अलग, कुछ नया क्या होता है, आप चलिए मेरे साथ मैं कुरूक्षेत्र में। अंदर जो कि मैक है, यहाँ की बहुत सारी ऐसी गतिविधियाँ होती हैं जो कुरूक्षेत्र वासियों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करके रखती हैं। पिछले दिनों में अभी यहाँ पे जैसे शनिवार और संडे को यहाँ पे थे, थिएटर के माध्यम से नाटिकाएँ दिखानी हों या बहुत सारी ऐसी चीज़ें हों, इसके द्वारा दिखाई जाती हैं। लेकिन आज आप सभी मिलेंगे, मैं भी, मैं कहाँ पीछे रहने वाला हूँ, तो मैं भी मिलने जा रहा हूँ हीरो से, हीरोइन से। क्या देखते हैं अंदर क्या चल रहा है, तो मेरे साथ आप सब भी चलिए और अभी दिखाते हैं अंदर कुछ अलग है, क्या अलग है, तो आप सभी चलिए साथ। तो हम पहुंच चुके हैं मैं कुरूक्षेत्र में मल्टी आर्ट कल्चर सेंटर, और अभी बताया था आपको कुछ चल रहा है। हीरो पोस्टर पे दिखे हैं, क्या यहाँ भी हीरो आए हुए हैं? आपको अंदर ले चलते हैं और कुछ युवा खड़े हुए हैं, जुटे हुए हैं अपने काम पे, तो जानेंगे इन्हीं लोगों से क्या चर्चाएं हो रही हैं, बातचीत हो रही है, किस बात की बातचीत हो रही है। तो छापा लग रहा है, सीधा बात करेंगे। ये, सर नमस्कार।
जी नमस्कार। हाय।
सर, बड़े-बड़े पोस्टर लगे हुए हैं, लगता कोई हीरो आने वाला है, क्या चल रहा है यहाँ पे मैक में सर?
तो यहाँ पे पांचवा Haryana film festival, international film festival होने वाला है।
जी, तो मतलब कुरूक्षेत्र वासियों को हीरो से मिलने का मौका मिलेगा?
बिल्कुल, main heroes, main heroines, directors, producers, technical people, everybody. So behind the scenes about all movies, and 75 movies are being screened in this.
75 movies.
हाँ, so
Please sir introduce yourself please sir.
I'm Professor Sandeep Mann. I'm part of the media relations in this. So have a movie background in this.
Okay sir, thank you sir.
Yeah.
Uh, Sandeep sir ने बताया कि 75 जो, अ, फिल्मों का यहाँ पे स्क्रीनिंग होने वाला है और साथ में ही अब अंदर चलते हैं। तो अभी संदीप सर से हमने बात की, 75 फिल्मों की स्क्रीनिंग होने वाली है और आप आने वाले हैं क्योंकि आप सभी को फिल्में बहुत पसंद हैं। तो अभी अंदर चल रहे हैं, अंदर का हाल क्या है, बड़ा सजाया धजाया हुआ है, बिल्कुल शादियों वाली जिसको कहेंगे फील आ रही है। और बड़े-बड़े देखो बिल्कुल सर दिख रहे हैं, बिल्कुल ये भी हीरो लग रहे हैं। सर से ही बात करेंगे। सर सर के पास जाते हैं, दूर से बात बनेगी नहीं। और सर नहीं नहीं, आप पास भी आ जाइए ना।
आ रहा हूँ ना कैमरे में।
ये देखिए हीरो, मुझे भी हीरो वाली बिल्कुल फील आ गई है सर आपके साथ खड़े होके।
देख कभी कहा था छोटी वाली।
सर बड़े बड़े पोस्टर लगे हुए हैं और हीरो दिख रहे हैं पोस्टर पे, क्या अंदर भी आए हुए हैं?
हाँ जी। हाँ जी। हाँ हाँ आए हुए हैं।
क्या होने वाला है कुरूक्षेत्र मैक में?
और FILM FESTIVAL होने वाला है इंटरनेशनल हरियाणा इंटरनेशनल FILM FESTIVAL है फिफ्थ धर्म क्षेत्र और कुरूक्षेत्र में। और हाँ यहाँ पर हुआ है 2017 में हुआ है और बहुत बढ़िया गया इस बार भी धमाकेदार ढोल बजा।
इससे पहले भी यहाँ हुआ इस तरह का कोई प्रोग्राम? हम्म। आपकी बातों से लग रहा है आपके अंदर भी कोई एक्टर छुपा हुआ है। पहले अपने आप अपने बारे में प्लीज़ बताएं सर।
नमस्कार आप सभी का, मेरा नाम आयुष है, आयुष भला, और मैंने कुछ फिल्में कर रखी हैं, मलाल और पंज ख्वाब और कुछ वेब सीरीज़ और बंदूक मेरी जाटनी में मैंने सोनाली फोगाट जी के साथ काम किया है और भी अनेक अरूप कलाकारों के साथ मैंने काम किया है।
बिल्कुल, अरे एक्टर मिल रहे हैं हमें, ऐसे ऐसे लोग मिल रहे हैं तो हम और ज़्यादा इच्छुक हो रहे हैं।
और एज अ मॉडल।
मैम से भी जानना चाहेंगे, मैम क्या प्रोग्राम रहने वाला है, क्या बताएंगे आप?
ये बहुत अच्छा प्रोग्राम रहने वाला है। इसमें समाज से जुड़ी फिल्में दिखाई जाएंगी, चाहे वो पर्यावरण हो, चाहे वो सेव वाटर के ऊपर हो, सेव अर्थ के ऊपर हो, और बहुत सी फीचर फिल्म्स भी दिखाई जाएंगी, जैसे कि इसका नाम से हरियाणा भी आज टीम भी आई हुई थी, वहाँ की पूरी स्टार कास्ट आई हुई थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, तो बहुत अच्छा जाने वाला है।
जी जी जी।
यहाँ कई तरह की मल्टी एक्टिविटीज़ होंगी, कल्चरल प्रोग्राम्स भी होंगे, एक्टर्स भी आएंगे, नेता भी आएंगे और शॉर्ट मूवीज़ भी दिखाई जाएंगी और डॉक्यूमेंट्रीज भी दिखाई जाएंगी, फीचर फिल्म्स भी।
हम्म हम्म जी मैम
तो कुल मिला के एक अच्छा एंटरटेनमेंट आफ्टर कोविड होने वाला है, तो आप सब लोग ज़रूर आइएगा।
जी जी। बॉलीवुड से भी लोग पहुंचने वाले हैं और अंदर का माहौल बड़ा गर्म है, चीज़ें चल रही हैं, डिस्कशन चल रहा है और क्या हो रहा है अंदर और बारीकी से जानना चाहेंगे तो हम अंदर ही चल रहे हैं। हमारे साथ और सारे लोग जुड़ रहे हैं। सर नमस्कार। सर माहौल दिख रहा है, बाहर पोस्टर हीरो उतर आए हैं स्क्रीन के ऊपर, और अंदर का क्या माहौल है? क्या कुरूक्षेत्र के जो लोग हैं सीधा हीरो से मिलेंगे, क्या होने वाला है
माहौल देखेंगे जो ताबड़तोड़ गर्मी जो इस वक्त 45-47 डिग्री पर थी, आज हीरो हीरोइन और हरियाणा इंटरनेशनल फिल्म होने की बदौलत ये तापमान भी गिराया है और इशारा दिया गया है प्रकृति की ओर से कि सभी लोग जहाँ जहाँ तक हरियाणा इंटरनेशनल FILM FESTIVAL का ये जो संदेश पहुंच रहा है, जिसमें हमने यकीन दिलाया है हरियाणवी संस्कृति, खाना पीना, रहना, एक्ट्रेस से बात, एक्ट्रेस से बात, सिर्फ script writer, directors, film makers, producers, financiers, actress, बहुत सारे लोगों का जो महाकुंभ है। और हमारे साथ इस वक्त हमारे जांगड़ा सर हैं जो कि इस पूरे चीज़ को टेक्निकली रूप से भी देखेंगे।
के बारे में टेक्निकल जो चीज़ें बताएंगे सर। Welcome sir, क्या होने वाला है कि मल्टी आर्ट कल्चर सेंटर में जो गतिविधियां चल रही हैं बड़ी धमाकेदार हैं, एक युवा से लेकर और सब लोग बड़े जुटे हुए हैं, क्या क्या कहेंगे सर?
इस बारे में आप यूँ समझो कि आपको सिनेमा का रियल एक्सपीरियंस देखना हो तो आप यहाँ के देख सकते हो।
जी।
जस्ट रियल एक्सपीरियंस फिल्म बनने से लेके सिनेमा तक के पहुँचने का जो सफ़र होगा, वो सफ़र आप खुद महसूस कर सकते हो कि
जी। क्या बात है, कितनी मतलब आप सोच लीजिए किस तरह की गतिविधि होने वाली है जब फिल्म बनती है। हमने आपने शायद ही बहुत कम लोग होंगे जिन्होंने देखा होगा, पता होगा, महसूस किया होगा कि एक फिल्म बनाने बता, बनाते समय किन किन गतिविधियों से गुजरना पड़ता है। तो सर इस, इस चीज़ को डीपली बताएं ताकि जो लोग देख रहे हैं उत्साहित हों आने के लिए।
देखो, फिल्म बनाना आज के टाइम में बहुत मुश्किल काम नहीं रहा।
जी।
आप मोबाइल पे शूट कर सकते हो, बहुत लो बजट में कैमरे भी हैं और शॉर्ट फिल्में बनती हैं, यूट्यूब पे वीडियोस बनते हैं, यूट्यूब पे फिल्म भी आप डाल सकते हो, बट वो एक क्राइटेरिया फिक्स है। पर अगर आपको कमर्शियल सिनेमा के हिसाब से सोचना है, कमर्शियल सिनेमा के हिसाब से फिल्म बनानी है, तो आपको उन चीज़ों को भी समझना होगा कि फिल्म बनने के बाद थिएटर में कैसे पहुंचती है।
जी। कैसे पहुंचती है, राइट सर।
यहाँ पर आपको ये भी सुनने को मिलेगा, देखने को मिलेगा कि आपने फिल्म बना ली, अब बनी बनी हुई फिल्म आपको रिलीज़ नहीं हो पा रही, उसको रिलीज़ कैसे करें, ये सब जानने के लिए भी आप यहाँ आ सकते हैं।
जी।
यहाँ पर आपको पूरा प्रोसेस सुनने को, देखने को मिलेगा, वो एक्सपीरियंस मिलेगा। आप ओ टी टी प्लेटफॉर्म के बारे में बात करें, आप अपनी फिल्म को ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे मान लो आप रिलीज़ करना चाहते हो तो how can possible, वो प्रोसेस यहाँ आप देखने और सुनने को मिलेगा, उसके एक्सपीरियंस मिलेगा आपको।
जी। आपका परिचय सर?
मैं विनोद जांगड़ा, सिनेक्राफ्ट प्रोडक्शन इंडिया का ओनर हूँ और यहाँ का जो भी प्रोजेक्शन सेटअप है, साउंड सेटअप है, जो प्रोजेक्शन का सेटअप है, वो सब कुछ हम हैंडल करते हैं।
जी। हम्म, जी। हम्म, जी, थैंक यू सर. फिल्मों को समझना चाहते हैं, फिल्मों को जानना चाहते हैं तो ज़रूर आएँ। और अभी बात हो रही थी कि एक फिल्म को बनाने के लिए क्या क्या कि क्या क्या जुनून चाहिए, किस तरह से किन गतिविधियों से गुजरना पड़ता है और तब निकलती है एक फिल्म। तो मेरे साथ अभी और लोग जुड़ रहे हैं। सर, बड़ा धमाकेदार माहौल है मैक कुरूक्षेत्रा में, और क्या होने वाला है? पोस्टरों पर हीरो उतर आए हैं, अंदर भी कोई उतरा है, क्या होने वाला है, क्या कहेंगे आप?
सर, हरियाणा की धर्म क्षेत्र कुरूक्षेत्र में ये ऐसा इवेंट होना ये बड़ा ही सौभाग्यशाली अवसर है।
जी।
और मैं सभी लोगों से यही अपील करूँगा कि हरियाणवी संस्कृति को जो बढ़ावा देने के लिए हम FILM FESTIVAL कर रहे हैं, उसमें अधिक से अधिक तादाद में पहुंचकर फिल्म का लुत्फ़ उठाएं, यहाँ के फूड्स का जो है ना वो भी लुत्फ़ उठाएं, आउटडोर इंडोर जो हमारा जो एक माहौल बनने जा रहा है उसको देखें, ताकि आपको ये ताउम्र याद रहे।
जी बिल्कुल। और एक चीज़ मैं भी कहना चाहूँगा, ये लोग बैठे हैं, बैठे इसलिए नहीं हैं क्योंकि जब सुबह से शाम तक काम किया जाता है तो पैर थकते हैं। अच्छी चीज़ की तारीफ़ ज़रूर करनी चाहिए। जिस तरीके से पूरी टीम लगी हुई है इस प्रोग्राम को ख़ास बनाने के लिए, कामयाब बनाने के लिए, तो मैं ज़रूर कहूँगा आप लोग पधारें, मैम भी कुछ कहना चाहते हैं, मैम का मैसेज ज़रूर लेंगे। जी मैम।
नहीं, मैं आप ही के थ्रू बोलना चाह रही थी, आपके दर्शकों को बताना चाह रही हूँ, इस फिल्म महाकुंभ में और इस डायरेक्टर्स महाकुंभ में आपकी जो एंट्री रहेगी वो फ्री ऑफ कॉस्ट है।
क्या बात है मैम।
जी, तो प्लीज़ आएँ और इसका लुत्फ़ आप ज़रूर उठाएँ और एक बार यहाँ विज़िट ज़रूर करें और स्क्रीनिंग
बिल्कुल मैम, आज आजकल अगर फिल्म देखने जाएं तो ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ रुपये खर्च करने पड़ते हैं और यहाँ
जी, और यहाँ आपको कोई एंट्री फ़ीस नहीं है, कोई मूवी फ़ीस नहीं है। आप आइए और मूवी देखिए और इन्जॉय कीजिए।
बिल्कुल, तो फ्री में मज़ा मिलने वाला है। हम लोग वैसे भी कहाँ छोड़ते फ्री का कुछ भी, लेकिन ये फिल्में आपको बहुत कुछ सिखाएंगी, बहुत कुछ पता चलेगा। अभी सर से बात हुई थी, मैडम ने भी बताया, तो अंदर चलेंगे और सर से जानेंगे कि किस किस तरह के अभी सर बातचीत करें। इससे पहले हम अंदर का माहौल दिखा देते हैं कि अंदर क्या चल रहा है, क्योंकि विभिन्न तरह की जो गतिविधियां कार्यक्रम चल रहे हैं, रंगोई रंगोली बनाई जा रही है, तो इन बच्चों से भी जानना चाहेंगे, स्टूडेंट्स से जानना चाहेंगे। हेलो, कैसे हैं आप लोग?
अभी तो हम थके हुए हैं।
बातचीत करेंगे कुछ?
अभी तो हम थके हुए हैं।
थके हुए हैं ये, थके हुए हैं, लेकिन इनका काम बोल रहा है कि क्यों थके हुए हैं। बहुत ही खूबसूरत रंग, रंगोली बनाई हुई है और साथ में ही ये मैं कुरूक्षेत्र है, आप अंदर चलेंगे आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पर होने वाली हैं वो गतिविधियाँ तमाम तरह की, जहाँ पर आप बैठेंगे, आपको यहाँ ढाई सौ या तीन सौ रुपये नहीं देने हैं, ये सब कुछ आप फ्री में इसका लुत्फ उठाएंगे। तो अंदर चल रहे हैं, आपको गतिविधियाँ यहीं से देखने को मिलेंगी। और मैं कुरूक्षेत्र में हैं, मल्टी आर्ट कल्चर सेंटर में हैं। तो इसके साथ ही सर आप लोग आ, हमारे साथ जुड़ रहे हैं, सबसे पहले स्वागत है। किस तरह का माहौल रहने वाला है मैक में? बड़ी हलचल है कुरूक्षेत्र में, अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, लोगों के बीच की फिल्मों के लेकर कुछ ना कुछ अलग रुझान आ रहा है, तो क्या कहेंगे, क्या फिल्मी सितारे उतरने वाले हैं कुरूक्षेत्र कुरूक्षेत्र की धरती पे?
महाकुंभ है ये।
जी, महाकुंभ। और क्या?
नहीं, कुरूक्षेत्र की धरती पे अभी <clears throat> Gita जयंती का जो महोत्सव मनाया जाता है, उसके बाद ये दूसरा अपने आप में एक फिल्मों का महाकुंभ है, जहाँ पूरे हरियाणा से, पूरे देश से, विदेश से जो बहुत बड़े बड़े कलाकार जो बढ़िया बढ़िया फिल्मों को लेके यहाँ आ रहे हैं और हम सब उसका मज़ा लेंगे।
जी। जी, एक मज़ा लेंगे। आपका परिचय सर?
मैं सुरेंद्र पाल, अध्यापक हूँ।
जी, तो हर तरह के डायरेक्टर हों, चाहे फिल्मों से जुड़े लोग हों, शिक्षक हमारे साथ जुड़े, और ऐसे बहुत सारे लोग लगातार जुड़ रहे हैं जो फिल्म को जानना चाहते हैं, फिल्म के बारे में और अधिक और अधिक जानना चाहते हैं। तो फिर हम चलते हैं बाहर की ओर। तो दोस्तों ये हॉल खाली था ना, लेकिन 18 से 22 तक ये फुल रहने वाला है। आप भी आएँ, नहीं तो सीट और कोई ले जाएगा और आप इंतज़ार करते रह जाएंगे। प्रोग्राम रहने वाला है 18 से 22 तारीख तक मैक कुरूक्षेत्र में। मैक बार बार आ रहा है, मल्टी आर्ट कल्चर सेंटर। अगर आप आते हैं कुरूक्षेत्र में, ये ब्रह्म सरोवर के बिल्कुल साइड में है। आपको आने के लिए किसी भी तरह की यहाँ पर जो साधन या व्यवस्थाओं का पूरा भरमार मिलेगा, आपको किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी। तो आप आएँ, इन फिल्मों का लुत्फ़ उठाएं और हरियाणा संस्कृति, हरियाणा विरासत अपने आप में ही विशिष्ट है। अगर और अधिक हरियाणा के कल्चर को जानना चाहते हैं, हरियाणा की संस्कृति को जानना चाहते हैं, क्योंकि ये फिल्में जो 75 फिल्मों की स्क्रीनिंग होने वाली है वो हरियाणा के कल्चरों पर आधारित होगी। और सबसे बड़ी बात, आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत यह कार्यक्रम किया जा रहा है जिसमें देश में विभिन्न तरह की गतिविधियां चल रही हैं, तो इसका भी यह एक अंग है। आप सभी पधारें, कुछ नया देखें, कुछ नया सीखें। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन।